शादियों का सीज़न चल रहा है और आज मैं शादी के सबसे हॉट टॉपिक की बात करूंगी। जी हाँ, और वो है सास बहू की चिक-चिक, जो हर घर का हिस्सा बन गई है। लेकिन मैं आपके घर में ऐसा नहीं होने दूंगी, इसीलिए आज सास बहू Family Guru में सास बहू स्पेशल लेकर आई हूँ। घर में कोई भी कलह है तो आज का शो आपके लिए है। आज मैं आपको सास बहू के बीच झगड़े मिटाने वाले कई अचूक उपाय बताऊंगी। सास बहू कैसे लग सकते हैं साथ साथ ब्यूटीफुल, कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग दिखाने वाली हूँ। सास बहू ज़रूर देखिए। और हाँ, घर में किसी के बीच भी अनबन रहती है तो गृह शांति के उपाय कीजिए। तो चलिए, कितना कुछ बताना है, सास बहू का नाम लेते हैं, शो की शुरुआत करते हैं। आइए आपको सबसे पहले आज का पहला महा उपाय क्या है ये बताते हैं। सवाल ये है कि क्या बार-बार एक ही काम असफल हो रहा है, चाहे नौकरी हो या फिर शादी। चुटकी भर हींग अपने ऊपर से वार कर नॉर्थ डायरेक्शन में फेंक दें। सुबह तीन हरी इलायची को दाएं हाथ में रखकर श्रीम श्रीम बोले, उसे पूजा की जगह पर चढ़ा दें। ओफो, ये कैसे घर हैं जहां हमेशा लड़ाई होती रहती है। मैं जानती हूं अगर आप मेरा शो लगातार देखती होंगी तो सास बहू की इस तरह की लड़ाई नहीं होगी, दोनों के बीच प्यार और रिस्पेक्ट बढ़ेगी। तो चलिए आपको सास बहू के बीच प्यार मोहब्बत बढ़ाने वाले कुछ उपाय बता देती हूँ। अगर घर में सास बहू में हमेशा कलह रहती हो तो घर के मेन गेट पर बाहर की तरफ श्वेतार्क सफ़ेद आग के गणेश जी लगाएं, इससे घर में सुख शांति बनी रहेगी। सूर्योदय से पहले घर में झाड़ू लगाकर कचरे को घर के बाहर फेंके। ये किसी काम वाली मेड से भी करा सकते हैं, इससे भी सास बहू में बनेगी। अगर किसी महिला की सास या ससुर या उससे नाराज़ रहते हैं तो वो फीमेल रोज़ पानी में गुड़ मिलाकर सूर्यदेव को अर्घ दे, उसकी समस्या दूर हो जाएगी। अगर किसी परिवार में सास बहू में झगड़ा होता रहता है तो बहू पूर्णिमा की रात में खीर बनाकर चंद्रमा की किरणों में रख दे और वो खीर अपनी सास को खिला दे, इससे सास बहू में बनने लगेगी। ये उपाय अगर बहू ना करे तो सास भी कर सकती हैं। अगर सास और बहू में पटती नहीं है तो बहू सास को बारह लाल और बारह हरी कांच की चूड़ियां खुशी मन से गिफ्ट करे। इस उपाय से सास का मन बदल जाएगा, सास अपनी बहू को सहेली की तरह देखेंगी। अगर बहू को सास की तरफ से समस्या है तो बहू सास से मधुर संबंध बनाने के लिए एक भोजपत्र पर लाल चंदन की इंक से मदर इन लॉ का नाम लिखे, उसे हनी में डुबो दे क्योंकि शहद मीठा होता है, और उसे संडे को छोड़कर किसी भी दिन सूर्यास्त से पहले पीपल के पेड़ के नीचे गाड़ दे और पीपल देवता से अपनी सास से संबंध अच्छे हो जाने के लिए प्रार्थना करे।
अगर किसी घर में सास बहू के बीच झगड़ा बना रहता है तो बहू को माँ दुर्गा या माँ गौरी को सुनहरी जरी वाली लाल साड़ी चढ़ाकर अपनी सास को गिफ्ट करनी चाहिए। इससे दोनों के बीच संबंध अच्छे होंगे। ये उपाय सास भी अपनी बहू के लिए कर सकती हैं। सास ससुर का कमरा हमेशा दक्षिण पश्चिम दिशा में ही होना चाहिए और बेटे बहू का कमरा पश्चिम या दक्षिण दिशा में। अगर बेटे बहू का रूम दक्षिण पश्चिम में होता है तो उनका सास ससुर से झगड़ा बना नहीं रहेगा, घर में आए दिन कलेश रहेंगे। किचन में कभी भी घर का किचन हमेशा आग्नेय कोण यानी कि साउथ ईस्ट में होना चाहिए। अगर रसोई घर आग्नेय दिशा पर नहीं है और किसी और दिशा में बना हुआ है तो दक्षिण और आग्नेय दिशा की दीवार को लाल रंग से रंग कर या एक छोटा रेड बल्ब लगाकर भी उसका दोष दूर किया जा सकता है। जिस घर की महिलाएं या बहुएं घर के नॉर्थ वेस्ट एरिया यानी कि वायव्य कोण में सोती हैं, वो अपना अलग से घर बसाने के सपने देखने लगती हैं। वास्तुशास्त्र के मुताबिक दक्षिण पश्चिम कोण में सास को सोना चाहिए, उसके बाद बड़ी बहू को पश्चिम दिशा में और छोटी बहू को पूर्व दिशा में उनका बेडरूम होना चाहिए। इससे घर की औरतों में प्रेम बना रहता है। जो सीरियल में दिखता है क्या वो सही में होता है और वो आम घरों में भी होता है? आखिर आम घरों में सास को बहू से और बहू को सास से सबसे ज़्यादा कौन सी शिकायत होती है? आइए कुछ सास और बहुओं से ही पूछ लेते हैं।
मेरी बहू से और तो कोई शिकायत नहीं है, लेकिन पूरा दिन फ़ोन पे लगी रहती हैं। कोई घर में मेहमान आ गया, पानी देना है या किसी को रोटी को पूछना है, ऐसा कुछ भी उनको समझ में नहीं आता है।
मुझे अपने मदर इन लॉ से यही प्रॉब्लम है कि वो अपने हेल्थ का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते हैं। हर समय टीवी देखते रहते हैं। मेडिसिन्स बोलो कि टाइम से मेडिसिन्स ले लो तो उनका वो भी नहीं लेंगे और वॉक पे जाओ, वॉक पे भी नहीं जाते हैं।
वैसे तो मैं सोशल वर्कर हूँ, मेरे को एक ही मतलब शिकायत है मेरी अपनी बहू से। जैसे मैं बाहर से आती हूँ, काम से आती हूँ अपने काम से, तो अंदर ना ये बच्चों का ध्यान रखती है, सारा घर बिखेरा पड़ता है और 24 घंटे मोबाइल पे या तो बाहर पार्टी पे बस ऐसे शॉपिंग में चली रहती है।
मुझे अपनी सास से सिर्फ इतनी सी प्रॉब्लम है कि वो दूसरों पे ज़्यादा ध्यान देती हैं, दूसरों की बहुओं का कंपैरिजन मेरे से करती हैं। बेशक मैं बहुत सारे काम अच्छे करती हूँ, लेकिन फिर भी उसमें कुछ ना कुछ खोट निकाल ही देती हैं।
मुझे अपनी बहू से बस एक ही शिकायत है, एक तो सुबह वो जल्दी नहीं जगती है, बच्चों को स्कूल जाना होता है तो परेशानी होती है तैयारी करने में उनको उनको सामने फिर स, मेरे को साथ में लगना पड़ता है उनको, और फिर सारा दिन सोए रहती है, कोई काम पे ध्यान नहीं देती, ना घर के ऊपर ध्यान देती है बिल्कुल भी।
मेरी सास से मुझे ये शिकायत है कि वो कोई मैं कोई भी काम करती हूँ तो उनको वो कोई भी काम मेरा पसंद नहीं आता।
इनकी बातें तो आपने सुन ली, लेकिन ये शिकायतें दूर कैसे होंगी? आइए आपको एक बोनस टिप देती हूँ।
देखिए, सास बहू का रिश्ता बड़ा ही कमज़ोर कड़ी वाला रिश्ता होता है, बातें जल्दी चुभ जाती हैं, कंपैरिजन्स बहुत फ्रीक्वेंट होते हैं। इसलिए सास बहू का रिश्ता अच्छा करने के लिए मदर इन लॉ अपने कमरे में फैमिली फोटोग्राफ ज़रूर लगाए साउथ वेस्ट डायरेक्शन में, और बहू भी अपने कमरे की south west south west direction में पूरी फैमिली की फ़ोटो ज़रूर लगाए। इससे परिवार को ज़्यादा, इनके मन में परिवार को ज़्यादा वेटेज देंगे बजाय अपने सेल्फ को, और रिश्तों में अच्छा ही रहेगा। आइए अब आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या ससुराल में कोई आपसे खुश नहीं है? अपने माथे पर हल्दी और केसर मिलाकर बिंदी लगाइए। ऐसा करने से जो भी आपकी तरफ देखेगा उसका मन आपसे अच्छे से बात करने को ही करेगा और मन की सारी खटपट भूल जाएगा। एक बात ध्यान रखें कि ये उपाय आप शुक्ल पक्ष के पहले वीरवार से शुरू करें, तभी फायदा मिलेगा। क्या आपके घर में भी इसी तरीके से किच किच होती है? कोई किसी की बात सुनने को तैयार ही नहीं होता है, कोई किसी की इज्जत ही नहीं करता है, तो आपको अपने घर में गृह शांति के कुछ उपाय करने चाहिए। आजकल परिवार में पिता और बेटे के बीच में भी बहुत विरोध हो जाता है, जिससे परिवार में शांति भंग होने के साथ-साथ और भी बहुत सी समस्याएं पैदा हो जाती हैं। अगर पिता की ओर से नाराजगी है तो बेटा रविवार को सवा किलो गुड़ बहते पानी में बहाए। उसे ऐसा लगातार तीन संडेज करना है, पिता की नाराजगी जल्द ही दूर हो जाएगी। बेटे को नियम से गुड़ लाल फूल मिलाकर सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए। पिता का स्नेह फिर से मिलने लगेगा। रविवार को बेटे अगर अपने पिता को कोई भी लाल रंग का गिफ्ट दें तो बहुत जल्दी पिता का बेटे से मनमुटाव खत्म हो जाएगा। अगर बेटे की पिता से न बन रही हो तो अमावस्या या ग्रहण के दिन बेटा पिता के जूतों से पुराने मोजे निकालकर उनमें बिल्कुल नए मोजे रख दे। ऐसा करने से दोनों के बीच चल रहा जो जो एक नेगेटिव एनवायरनमेंट है, जो एक किचकिच है, वो दूर हो जाएगी। अगर बेटा नाराज है तो पिता क्या करें? हर सैटरडे को सुबह पीपल में मीठा पानी चढ़ाएं और शाम को सरसों के तेल का दीपक वहां पे जलाएं। सरसों के तेल की धार अर्पित करें। इससे भी बहुत जल्दी पिता पुत्र के बीच नाराजगी खत्म हो जाएगी। सैटरडे को पिता अगर अपने बेटे को कोई भी ब्लू कलर का गिफ्ट दे तो बहुत जल्दी फादर और सन के रिलेशनशिप बेटर होने शुरू हो जाते हैं। बहन भाइयों के बीच झगड़ा या मनमुटाव हो, ट्यूसडे को सवा किलो गुड़ जमीन में दबाएं, संबंध अच्छे हो जाएंगे। अगर किसी महिला का ससुर उनसे नाराज रहता है तो वो महिला रोज जल में गुड़ मिलाकर सूर्यदेव को अर्घ दे, उसकी ये समस्या जल्दी ही दूर हो जाती है। अच्छा, सास बहू के बीच तकरार में भी कंपटीशन और कॉमेडी होती है। जैसे किसी फंक्शन में जाना है तो सास बहू के बीच होड़ मच जाती है, कौन ज़्यादा सुंदर दिखेगा। आपके बीच भी होता होगा ना? नहीं होता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या सीरियल में दिखने वाली सास बहू की जोड़ी के बीच भी सुंदर दिखने की होड़ मचती है? आइए देखते हैं।
मैं पर्सनल लाइफ में भी बहुत सटल मेकअप ही रखती हूँ, रादर नो मेकअप मेरी प्रायोरिटी होती है। लेकिन जब शूट पे आती हूँ तो ही तो भी मेरा एकदम न्यूड और सटल पे ही ज़्यादा जोर रहता है। लेकिन कभी अगर शादी सीक्वेंस है, कुछ है, तो थोड़ा सा ग्लिटर विटर, कभी एक दिन मैंने अ, शायद स्मोकी आईज करके गई थी तो सब बाहर अरे आज कुछ अलग किया है, तो मतलब थोड़े बहुत चेंजेस मैं करती रहती हूँ, लेकिन ज़्यादा नहीं। जब कुछ त्योहार हो, कुछ हो तो कलरफुल बिंदी लगाएं। I mostly go with red because I like red bindis. और uh, जब नॉर्मल सीन्स हो तो मैं ये छोटी सी मेरी मरून uh, लगा लेती हूँ। साइज मैं ऊपर नीचे करती रहती हूँ, uh, इससे एक साइज बड़ा is my last.
देखो मैंने बहुत सटल मैट कलर लगाया हुआ है, ग्लॉस यूज़ नहीं करते। वो बिल्कुल ही कोई ओकेजन है, कोई शादी हो रही है घर में, कोई फंक्शन हो रहा है तो थोड़ा ग्लॉसी रखते हैं, अदरवाइज नहीं हम लोग ग्लॉस यूज़ करते।
हम तो अभी सास बन गए हैं तो एकदम nude colours and I prefer new nude colours. जो मैंने अभी बोला कि in real life also I prefer nude colours, तो वही मैं कंटिन्यू करती हूँ। कभी कभी फंक्शंस हो तो थोड़ा पिंक, थोड़ा सा शॉकिंग नहीं, हाँ, लेकिन वो थोड़ा सा वाइब्रेंट पिंक में चली जाऊंगी। लेकिन सटल, आजकल television is all about subtle.
मैं शो में आई थी तो मेरे सबसे ज़्यादा जो फेमस हुए थे वो इयरिंग्स ही हुए थे। यहाँ मुझे ज्वेलरी में इयरिंग्स ही शुरू से दिए गए हैं बड़े बड़े, और अ, मैंने इतने बड़े इयरिंग्स कभी नहीं पहने नॉर्मल लाइफ में। तो अभी मुझे अच्छा लगने लगा है धीरे धीरे, तो मैं एक्साइटेड होती हूँ कि कौन से इयरिंग्स आने वाले हैं इस बार। नॉर्मली मैं नहीं पहनती, नेक में कुछ नहीं पहनती हूँ।
ज्वेलरी के बारे में ही बात करूंगी। Jewellery as in watch, we are not allowed to wear watch, मतलब allowed as in that doesn't go with the character. जो मुझे अच्छा लगता है कि सुरभि बहुत पहले पहनती थी, लेकिन उसके बाद जो कुछ हालात हुए तो उस, उसके बाद मुझे दो बैंगल्स ही देना शुरू किया।
लेकिन आप पहनते थे शुरू
लेकिन then I feel jealous कि सुरभि फिटबिट जैसा वॉच पहन सकती है, मेरे पास और मेरे पास है, फिर भी वो यहाँ आके मुझे उतारना पड़ता है।
नहीं, मुझे अलाउड ले लिया अपना
<laughs> और इन्होंने जो अभी बालों का किया है वो मैं कभी नहीं कर सकती, वो मैंने थोड़े से कर लिए हैं, वो भी लीप हो गया, इसके लिए मैंने थोड़ी परमिशन लेके वो, हाँ, लेकिन वो एकदम सटल है, ये मुझे करना है लेकिन मैं कर नहीं सकती।
हाईलाइट किया है नया नया देख के। नहीं किए आपने, दिखते हैं तो बात।
शो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। सवाल ये है कि क्या, ध्यान से सुनिए, क्या आपके पति आपकी बात ना मानकर दूसरे लोगों पर ज़्यादा भरोसा करते हैं? तो गले में चांदी की चेन पहने और कभी भी किसी से कोई भी सफ़ेद चीज़ ना लें, फिर देखिए आपके पति भी आपकी सारी बात सुनने लगेंगे। मेरे दर्शक अक्सर मुझसे पूछते हैं कि धोखे से कैसे बचा जाए, क्या आपको भी लाइफ में धोखा मिलता है? तो अब ऐसा नहीं होगा। आज से हजारों साल पहले आचार्य चाणक्य ने कुछ खास बातें बताई जिन्हें अपनाकर आप धोखे से बच सकते हैं।
किसी भी व्यक्ति को ज़रूरत से ज़्यादा ईमानदार नहीं होना चाहिए। सीधे तने वाले पेड़ सबसे पहले कट जाते हैं। इसीलिए बहुत ज़्यादा ईमानदार लोगों को ही सबसे ज़्यादा परेशानी और कष्ट उठाने पड़ते हैं। किसी भी दुष्ट इंसान की मीठी बातों पर भरोसा कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो अपने मूल स्वभाव को कभी नहीं छोड़ सकता, जैसे शेर कभी भी हिंसा नहीं छोड़ सकता। अगला, अगर कोई सांप जहरीला नहीं है तब भी उसे फुफकारना नहीं छोड़ना चाहिए। उसी तरह से कमज़ोर व्यक्ति को भी हर वक्त अपनी कमज़ोरी का प्रदर्शन नहीं करना चाहिए और कभी अपनी हार नहीं माननी चाहिए। किसी भी कमज़ोर व्यक्ति से दुश्मनी ज़्यादा खतरनाक होती है, क्योंकि वो उस समय वार करता है जिसकी हमें कल्पना भी नहीं हो सकती। हर मित्रता के पीछे कुछ ना कुछ स्वार्थ ज़रूर छिपा होता है। दुनिया में ऐसी कोई दोस्ती नहीं है जिसके पीछे लोगों ने अपने हित ना छुपाए हों। ये कड़वा है लेकिन सच है। अपने बच्चे को पहले पाँच साल दुलार के साथ पालना चाहिए, अगले पाँच साल उसे डांट फटकार के साथ निगरानी में रखना चाहिए। लेकिन जब बच्चा सोलह साल का हो जाए तो उसके साथ दोस्त की तरह व्यवहार करना चाहिए। बड़े बच्चे आपके सबसे अच्छे दोस्त होते हैं। जो बीत गया सो बीत गया। अपने हाथ से कोई गलत काम हो गया तो उसकी फिक्र छोड़ते हुए वर्तमान को सलीके से जीकर भविष्य को संवारना चाहिए। हमें बीते समय के बारे में पछतावा नहीं करना चाहिए और ना ही भविष्य के बारे में चिंतित होना चाहिए। जब तक तुम दौड़ने का या फिर किसी काम को करने का साहस नहीं जुटाओगे तब तक तुम्हारे लिए उस सिचुएशन को जीतना या उस काम को कर पाना असंभव बना रहेगा। काम चाहे छोटा हो या बड़ा, एक बार हाथ में लेने के बाद उसे कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। अपनी लगन और सामर्थ्य से उस काम को पूरा करना चाहिए, जैसे शेर अपने पकड़े हुए शिकार को कभी भी नहीं छोड़ता। अगर आप कुछ नया काम करने जा रहे हैं तो इस बात को किसी से भी व्यक्त ना होने दीजिए। आपने क्या करने के लिए सोचा है, क्या करना है, अपनी बुद्धिमानी से इस रहस्य बनाए रखें और इस काम को करने के लिए दृढ़ रहें। दिल में प्यार रखने वाले लोगों को दुख ही झेलने पड़ते हैं। दिल में प्यार पनपने पर बहुत सुख महसूस होता है, मगर इस सुख के साथ एक डर भी अंदर ही अंदर पनपने लगता है, खोने का डर, अधिकार काम होने का डर वगैरह वगैरह। मगर दिल में प्यार पनपे नहीं, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो प्यार पनपे मगर कुछ समझदारी के साथ। संक्षेप में कहें तो प्रीति में चालाकी रखने वाले ही सुखी रहते हैं।
संकट काल के लिए आपको धन बचाना चाहिए। परिवार पर संकट आए तो धन कुर्बान कर दें, लेकिन अपनी आत्मा हिफाजत करनी हो तो परिवार और धन को भी दांव पर लगाकर करना चाहिए। भाई बंधुओं की परख संकट के समय होती है और अपनी स्त्री की परख धन के नष्ट हो जाने पर होती है। कष्टों से भी बड़ा कष्ट दूसरों के घर पर रहने में होता है। किसी भी काम में डर और भय को नज़दीक भी मत आने दो, और ये नज़दीक आए तो इस पर हमला कर दो, यानी कि भय से भागो मत, इसका सामना करो। जिनके मन में हमेशा परोपकार की भावना रहती है, लोगों की मुसीबतें जल्द ही खत्म हो जाती हैं और उन्हें हर कदम पर यश की प्राप्ति होती है। जीवन में कामयाब होने के लिए अच्छे मित्रों की ज़रूरत होती है और ज़्यादा कामयाब होने के लिए अच्छे शत्रुओं की आवश्यकता होती है। असंभव शब्द का इस्तेमाल बुज़दिल करते हैं। बहादुर और बुद्धिमान व्यक्ति अपना रास्ता खुद बनाते हैं। अगर गलतियों से सीखना है तो दूसरों की गलतियों से सीखो, अपने ही ऊपर प्रयोग करके सीखने से आपकी आयु कम पड़ जाएगी। अब आज का चौथा महा उपाय क्या है, चलिए ये जान लेते हैं। घर में सास बहू के झगड़े खत्म नहीं होते। मंगलवार को मंदिर के बाहर बैठे गरीबों को सूजी का हलवा खुद बांटे, स्थितियां अपने आप आपकी तरफ मुड़ने लगेंगी। ये उपाय सास या बहू कोई भी कर सकता है। अब जरा उनकी बात जिनसे हर सास बहू को है बहुत ही ज़्यादा प्यार। जी हाँ, सही पकड़े हैं, मैं ज्वेलरी की बात कर रही हूँ। ज़रा मार्केट में चक्कर लगाते हैं और देखते हैं सास की उम्र के हिसाब से और बहू की उम्र के हिसाब से कौन सी ज्वेलरी लेटेस्ट ट्रेंड में चल रही है।
आज हम बात करेंगे सास और बहू के पसंद के ज्वेलरीज के बारे में। सबसे पहले आपको जो दिखाना चाहूँगी वो है ट्रेडिशनल टेंपल ज्वेलरी, जो आपकी सास जो है वो पहन सकती है। अगर आप सास है, आप इसको पहनकर किसी भी फंक्शन में जा सकते हैं, किसी भी you know शादी, वेडिंग फंक्शन हो या फिर कोई भी बड़ा फंक्शन हो आपके घर में, तो इसको अगर आप पहनकर जाती है साड़ी पर या आपके हैवी कॉस्ट्यूम पर तो ये बेहद खूबसूरत लग सकती है। आप देख सकते हैं ये दिखने में काफ़ी हैवी है, लेकिन अगर आप इसको पहनते हैं तो काफ़ी लाइट वेट की है। इसमें लक्ष्मी की मूर्ति भी रहती है, इसके साथ जो है इयररिंग्स भी रखे गए हैं, झुमके हैं जो भी बेहद खूबसूरत है, काफ़ी रिच लुक देंगे अगर आप ये इनको पहनेंगे। इसके अलावा अगर हम अभी सास की बात करें तो आपको बता दूं, अगर गोल्ड का ज़्यादा शौक नहीं है और डायमंड की पसंद है सास को, तो ये डायमंड विद पर्ल की ज्वेलरी वो ज़रूर पहन सकती है। अगर सास ड्रेस भी पहनती है तो ड्रेस पर भी ये बेहद खूबसूरत दिख सकती है। उसके अलावा इसके साथ जो है मैचिंग बैंगल्स भी रखे गए हैं, तो गोल्ड और पर्ल की ये ज्वेलरी हमने आपको बता दी, उसके साथ ही मीना वर्क की ये ज्वेलरी है अलग से, तो इसको भी आप पहन सकती है आपके ट्रेडिशनल आउटफिट पर या ट्रेडिशनल साड़ी पर, और आपकी खूबसूरती जो है वो आप बढ़ा सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको मंगलसूत्र पहनने का ज़्यादा शौक़ है तो आप इस तरीके से डायमंड वर्क के साथ जो है मंगलसूत्र ज़रूर पहन सकती है अपनी साड़ी पर, और ये काफ़ी रीज़नेबल दाम में आपको ये मिल सकते हैं। करीबन एक लाख से शुरुआत है या पचास हज़ार के ऊपर की ये सारी ज्वेलरी है। अगर आप पसंद करें तो आप इसको ख़रीद कर और भी जो है आपकी खूबसूरती बढ़ा सकते हैं। अगर हम बात करें बहू की, अगर आप बहू है या आपको अपनी बहू को कुछ गिफ्ट देना है तो आप इस तरीके के रोज़ गोल्ड डायमंड ज्वेलरी में आप उनको कुछ गिफ्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इसका वर्क काफ़ी खूबसूरत है, ये शाइन भी कर रही है। ज़्यादातर बहुएँ जो आजकल की है वो इंडो वेस्टर्न पहनती है, तो उस पर भी ये काफ़ी जच सकता है। उसके साथ जो है बैंगल्स भी रखे गए हैं, इयररिंग्स भी है मैचिंग, आप देख सकते हैं डायमंड्स और रोज़ गोल्ड में जो है ये इयररिंग्स है, बेहद खूबसूरत है, दिखने में भी काफ़ी रिच है। उसके अलावा अगर आप इंडो वेस्टर्न ट्राई करेंगे तो इस तरह के की एंटिक ज्वेलरी जो है वो आप ज़रूर पहन सकते हैं। इसमें मैट फिनिशिंग दिया है, देख सकते हैं इसके साथ बैंगल्स भी रखे गए हैं। अगर हम मंगलसूत्र की बात करें तो आजकल ज़्यादातर जो है वेस्टर्न आउटफिट्स पहनना वर्किंग वुमेंस जो होती है वो ज़्यादातर पसंद करती है, तो इतने छोटे से मंगलसूत्र को आप रेगुलर वर्किंग वुमेन अगर आप हो तो ये ज़रूर पहन सकती है, क्योंकि ये नाजुक सा है और आपको आपको रेगुलर पहनने में काफ़ी आसानी हो सकती है। इस वक्त मैंने जो पहना है वो है इटालियन ज्वेलरी है। ये दिखने में काफ़ी रिच दिखती है, लेकिन ये वेट में काफ़ी लाइट है, तो इसको भी आप अपने ड्रेस पर हो या फिर किसी भी कॉस्ट्यूम पर हो वो बिल्कुल पहन सकती है। तो इस तरह की कई ज्वेलरी जो है फ़िलहाल मार्केट में अवेलेबल है। आपको एंटिक ज्वेलरी में है, इटालियन ज्वेलरी में है, गोल्ड में है। आपको जिस तरीके की ज्वेलरी पसंद है उस तरीके की ज्वेलरी आप खरीद सकते हो और और भी खूबसूरत दिख सकते हो।
फेसबुक पर मैक्सी डिसूजा ने अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। उनके हस्बैंड एक महीने से जॉबलेस हैं, फाइनेंशियल परेशानियों से जूझ रहे हैं, बाहर निकलने के उपाय जानना चाहते हैं। मैक्सी नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में अपने हस्बैंड का बायोडाटा रख दीजिए, ब्लू कलर की या फिर वाइट कलर की फाइल के अंदर डालकर। और साथ साथ आप एक काम और कर सकते हैं छोटा सा, अपने घर में साउथ डायरेक्शन में रोज़ रेड कलर की एक कैंडल 10 से 15 मिनट के लिए जलाएं, कुछ ना कुछ रास्ता जल्दी निकल आएगा। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करना है आपको अपनी राशि के हिसाब से मुझसे जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात।
मेष राशि के लोग, कल के दिन आप अंकुरित अनाज ज़रूर खाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 62 परसेंट। वृषभ राशि के लोग, घर के मंदिर को बिल्कुल साफ करके रखें। लक साथ दे रहा है आपका 68 परसेंट। मिथुन राशि के लोग, गणेश जी की पूजा करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 72 परसेंट। कर्क राशि के लोग, गाय को रोटी खिलाइए। लक साथ दे रहा है आपका 69 परसेंट। सिंह राशि के लोग, गाय की सेवा कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 69 परसेंट। कन्या राशि के लोग, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 72 परसेंट। तुला राशि के लोग, शिवजी पार्वती जी की पूजा करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 77 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग, गरीबों को दूध दान में दें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67 परसेंट। धनु राशि के लोग, गायत्री मंत्र का पाठ करें। लक साथ दे रहा है आपका 73 परसेंट। मकर राशि के लोग, शाम को पार्क में टहलें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 66 परसेंट। कुंभ राशि के लोग, चावल ज़्यादा ना खाएं आप। लक साथ दे रहा है आपका 62 परसेंट। मीन राशि के लोग, दोस्तों से सलाह लीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67 परसेंट। शो के अंत में आपको बताते हैं आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय। ध्यान से सुनिए। सवाल ये है कि क्या आप टेंशन में रहते हैं? टेंशन दूर नहीं हो रही? रविवार की रात को सोते समय चांदी या स्टील के ग्लास में थोड़ा कच्चा दूध डालकर बेडसाइड रखकर सो जाएं। उस दूध को सोमवार की सुबह जल्दी उठकर बबूल के पेड़ पर चढ़ाएं। क्या आपके पति आपको धोखा तो नहीं दे रहे? क्या आपके पति आपके कंट्रोल में नहीं है? क्या आपकी शादी हो गई है मगर आप सुखी नहीं हैं? कल सिर्फ और सिर्फ आपके पति की बात होगी। जी हाँ, कल का शो ज़रूर देखिएगा। लेकिन अब मैं चलती हूँ, मेरा वक्त हो गया है, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.